हेलो साथियों, स्वागत है आपका Confidence Cluster में मैं कुमारवन, आज आपको Lecture No.2 Subject Hydraulic Machinery इस्टार्ट करने जा रहा हूँ सो इस्टार्ट करने से पहले, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इंट्रोडक्शन वीडियो में मैंने आपसे बताया था कि इस Subject को Majorally तीन पार्ट में बाटा जा सकता है Impact of Jet, Turbine and Pumps तो Impact of Jet को सुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस Chapter का Main Aim क्या है और इस Chapter में हम क्या पढ़ने वाले हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने Already Board पे लिखा हुआ है कि इस Chapter का Aim है To Calculate the Impulse or Impact Force applied by the Jet over the Plate अब आपके मन में यह Question आ रहा होगा कि यह Impact Force क्या होता है और यह Jet क्या होता है It is very Simple जैसा कि मैंने आपको Introduction वीडियो में बताया था कि हमें Dam में Water Store करना है As a Simple हम Turbine पढ़ेंगे तो इसको आपको Elaborate करके बताया जाएगा लेकिन आप Just अपने Mind में एक Picture बना लिजे कि Dam में Water Stored है उसको Pipe से हम ला रहा है और एक Nozzle के द्वारा जैसा कि आप Fluid Mechanics में आप पढ़ेंगे आप वीडियो लेक्चर उसका देख सकते हैं यह Already है इस Type का एक Nozzle होता है और जब हम बहुत बड़े Pipe से उस Water को लाते हैं और जैसे यह Pipe से पानी आ रहा है आप यहां देख रहोंगे Nozzle का काम होता है कि यह Area A1 है यह Area A2 है अब Continuity Equation से हम जानते हैं कि A1 V1 is equal to A2 V2 अब हमारा Area Decrease हो रहा है Nozzle लगाने के बाद तो हमारी Velocity क्या होनी चाहिए Increase होनी चाहिए हम लोग Velocity Increase करते हैं ताकि पानी के जितनी भी Energy है उसको हम Kinetic Energy में बदल सकें और वो Kinetic Energy और यह पानी अटेक करता है यह Turbine का माली जी यह Turbine का एक Plate है और इस पे यह Force लगाता है इसे बोलते हम Impact Force इसी को हमें Calculate करना है इस Chapter में Main Concept Concept जिस पे यह पूरा Chapter वर्क करेगा वो है Newton's Second Law It is very Simple Force is equal to Rate of Change of Linear Momentum तो इसी Concept पे हमारा यह Chapter का आगे जितना भी डिसकसन होने वाला इसी पे होता है तो इसे हम Simply और बोला जा सकता है कि Force on Plate अगर मैं इसे लिखूँ Initial Minus Final Rate of Change of Linear Momentum यानि कि हमारे यहां कुछ Point होंगे Point of Entry Point of Exit यह आपको अभी मैं बताने वाला हूँ Section 1, Section 2 में से दोनों को Change करेंगे जितना भी Rate of Change of Linear Momentum का जो Difference आएगा वही Force इस पानी द्वारा इस Plate पे डाला जाएगा तो हमारे प्यारे साथी हूँ जैसा कि मैंने आपको थभी थोड़ी देर पहले बताया था कि यह Chapter Impact of Jet Depend करता है एक Simple Concept पे जिसका नाम है Newton Second Law अब आईए आप सुरू करते हैं Impact of Jet और यह है एक Simple Diagram है यह Nozile का Diagram है लेकिन इस Diagram को देखने से पहले मैं आपको कुछ एक Practical दिखाना जाओंगा Maximum Students को इस Diagram को समझने में दिक्कत होती है तो Simply आपको सोचना है कि यह एक प्लेट है एक Normal एक प्लेट है Normal Simple प्लेट है अगर इस प्लेट को आप टॉप से देखेंगे यह प्लेट आपको ऐसे दिखाई देगी ऐसे दिखाई लेकिन एक्चुल में प्लेट है ऐसे आप टॉप से देखेंगे तो यह आपको ऐसे दिखाई देगी अब वाटर क्या कर रहा है नोजल से निकल रहा है यह हमारा नोजल है यहां से वाटर ऐसे निकल रहा है और यह इस प्लेट पर स्ट्राइक कर रहा है अब देखिए आपको यह इसका कॉन सर व्यू है यह इसका साइड व्यू अब इसको हम यहां टॉप से देखेंगे तो यह इसका टॉप व्यू तब पानी यहां से श्ट्राइक कर रहा है और ड्यू टू सेमेट्री आधा पानी इधर 50% पानी इधर और 50% पानी इधर जाएगा लगी क्या मैं इस प्लेन में इस वाटर को ड्रा कर सकता हूं नहीं यह एक डॉट जैसा आएगा ठिक तो इसलिए ड्राव करने में इजी हो इसलिए हम इसे टॉप व्यू में बनाते हैं देखिए यहां मैंने लिखा भी है टॉप व नहीं टेसे वाटर इधर और 50% वाटर इधर को कि डायवर्ट हो रहा है और यह पानी श्राइक करेगा तो पलेट पे फोर्ज देगा लिख तो यह है हमारी नोजल है जो एर्याड़िया कर रही हैं इंडिया करें पाद वेलॉश्टी इंक्रीज हो जा रही है और इस वेलॉ यह एफ जेट लिखा है थोड़ा छोटा होगे इसलिए मैं इसे बोल दे रहा हूं और जितना न्यूटर्स थार्ड ला एवरी एक्षन है एक्वल एंड अपोजेट रेक्षन तो फोर्स भी जेट पे प्लेट भी जेट पे फोर्स लगाएगा जिसको बोला जाता है एफ प्ल अब उसके नीचे वाली लाइन पढ़ने से पहले यहां आप ध्यान देंगे कि यह है वाटर वाटर देखिए यहां इस्ट्राइक किया और 50% वाटर इधर और 50% वाटर इधर गया क्योंकि यह है ऐसे इसका हम लोग हैं बना रहे हैं टॉप व्यू तो क्या आप बोलेंगे कि अगर यहां इस पानी का प्रेशर P1 और हाइट Z1 है जमीन से हाइट डॉटम से हाइट Z1 है और यहां इस पानी का प्रेशर P2 और हाइट Z2 है तो क्या यहां भी P2 और Z2 नहीं होगी क्यों होगी क्योंकि दोनों ही पॉइंट सेम प्लेन में है और डॉटम से हाइट सेम है क्यों सेम है क्योंकि पानी ऐसे श्ट्राइक कर रहा है और पानी जा और जा ऐसे रहा है तो जमीन से इस पॉइंट की जितनी हाइट है उतनी ही हाइट इस पॉइंट की भी है अब इसे हम ऐसे बना देंगे जैसा कि अब हम इसे एहां ऐसे बना जा रहा है समझ रहा है यह डाग्राम टॉप िूम है इसे हमेशा याद रखेंगे इस Talर जमीन से इस पॉइंट के हएта भी agent तू है अब हम देखेंगे प्रेसर अब नोजल से निकलने के बाद पानी का जो प्रेसर हो जाएगा वह यह हो जाएगा एड्मॉस्फिरिक प्रेसर तो पी 1 यह है point of entry, one यहां दिखाया गया है, point one, यह छोटा है, इसे आप ध्यान देंगे, यहां है point one, यह है point two, और यह है point two, point two, point two क्यों, क्योंकि symmetry से, दोनों same height पे है, और 50-50% water, दोनों तरफ टाइबर्ट हो रहा है, तो point one को बोलेंगे, entry point, point two को बोलेंगे, exit point, ठीक है, f force of jet is equal to minus of force of plate, ठीक है, अब देखेंगे, यह velocity v1 है, यहां divert हुआ water, और यह v2 और v2 velocity से चला गया, लेकिन, अब point one, point of entry पे, जो पानी का pressure होगा, वो p atmospheric होगा, क्यों होगा, क्यों होगा, क्योंकि तो आप बोलेंगे के atmosphere में है, तो क्या p2 भी p atmospheric के बराबर होना चाहिए, हाँ जी बिल्कुल, तो यह भी p ATM के बराबर होगा, तो p1 भी p ATM के बराबर, p2 भी p ATM के बराबर, क्या z1, z2, यह सब एक ही plate में है, तो क्या बराबर होंगे, यह है, पानी यहां से ऐसे strike कर रहा है, पानी यह चीज ऐसे strike हो रही है, तो क्या यह 0.1 और 0.2 और 0.2 यह दोनों same है, तो 0.2, 0.2 और 0.1 क्या जमीन से same height पे है, इसे मैं यहां ले जा रहा हूँ, और इसे मैं ऐसे convert करके बना दे रहा हूँ, तो क्या Z1, Z2 और Z1 और Z2 एक जमीन से same height पे हो गया, जी हां बिल्गुल, तो Z1 is equal to Z2 is equal to Z, तो आप इस diagram को अब समझ चुके हैं, कि nozzle है, यहां से water निकला, पानी 50-50% divert हुआ, और यह है हमारी plate, ठीक, अब हम एक concept पर आते हैं, m., m. को बोलते हैं, mass flow rate of water which strikes the plate, what is mass flow rate, it is nothing, but mass per unit time, per unit time, ठीक, mass upon time, इसका unit हो जाएगा, kg per second, यानि कि यहां water निकल रहा है, अब हम इस पूरे subject में, आगे जितना भी पढ़ने वाले हैं, हम mass की बात करेंगे, तो जितना mass strike कर रहा है, एक unit time में हम उसकी बात करने वाले हैं, तो यहां से पानी निकल रहा है, तो उसका कुछ mass होगा, अगर हमारा unit time एक second है, तो एक second में कितना पानी इस पे इस ट्राइक किया, वो हो जाएगा m dot, अगर हमारी unit time एक minute है, तो 60 second में कितना water इस ट्राइक किया, वो हो जाएगा m dot, ठीक है, तो अब हम फिर से आते हैं, Newton second law पर, ठीक, तो Newton second law कहता है, कि force is equal to rate of change of linear momentum, अगर P से आप momentum दिखाते हैं, T से आप time दिखाते हैं, तो final minus initial, यहां कि m2 v2 minus m1 v1 divided by delta T, m2 mass at 0.2, v2 velocity at 0.2, similarly v1 and m1 is mass and velocity at 0.1, तो जैसा कि हम जानते हैं कि momentum is equal to mass into velocity होता है, यहां हम T को दोनों तरफ कर देते हैं, तो यहां हम इसको लिख सकते हैं, m2 v2 upon delta T minus m1 v1 upon delta T, तो यह देखिए, m2 by delta T, m1 by delta T हो जाएगा m dot, यह हो जाएगा, m2 dot v2 minus m1 dot v1, तो force of jet is equal to minus of force of plate, तो हम इस subject में बात करने वाल हैं कि plate, न, plate कितना force लगाएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि newton second ला, जिसमें बताया गया है कि force is equal to rate of change of linear momentum, is equal to final minus initial, final minus initial, यहाँ से आगया m dot 2 v2 minus m dot 1 v1, लेकिन आप बोल रहे होंगे कि सर ने यहाँ f jet is equal to initial minus final क्यों लिखा है, यह बहुत ही simple है, क्योंकि यह जो force निकल रहा है, यह f of plate है, यानि कि plate jet पे कितना force लगा रहा है, इसे हमने दिखाया है f of plate से, तो अब इसे हम यहाँ से connect करते हैं, इन दोनों का आप यहाँ यह तीर बनाता हों और यहाँ, by newton's third law, newton's third law, we know that every action have equal and opposite reaction, तो f of jet, यानि कि jet जो plate पे force लगाएगा, उसका direction एक दूसरे से opposite है, तो f of jet is equal to minus of f of plate, तो f of jet is equal to initial minus final, that is m.v1 minus m.v2, अच्छा, आप यहाँ बोलेंगे कि यहाँ m.v1, m.v2 आया, m.1, m.2 क्यों नहीं आया, तो यह भी बहुत ही simple है, क्योंकि यहाँ जितना mass आ रहा है, m.mass आ रहा है, mass per unit time, मैंने आपको बताया कि यह दोनों point ऐसे हैं, एक plate पे है, और यहाँ से पानी इस पे strike कर रहा है, अगर हमारा यह plate है, यहाँ से पानी strike कर रहा है इस पे, और इसे मैंने ऐसे बनाए है, हम क्या बनाए है, top view में इसे बनाए है, दोनों point की height जमीन से same है, ठेक, तो 50% water इधर जा रहा है, 50% water इधर जा रहा है, यानि कि यहाँ जो पानी जा रहा है, वो m.by2, और यहाँ जो पानी इधर जा रहा है, उपर किते, मैंने उपर नहीं, इस side, अगर यह plate है, यहाँ से हमारा jet strike कर रहा है, पानी ऐसे जा रहा है, और इधर जा रहा है, यहाँ भी m.by2, यहाँ भी m.by2, अलिके आप देखिए, इस jet को हम इसमें नहीं दिखा सकते हैं, इसलिए हमने इसका top view देख रहा है, इसलिए हमने इसे top view में बनाया है, तो अब इधर भी पानी m.2 जा रहा है, ठीक, तो अब यहाँ से आएंगे, कि यहाँ मैंने m.by2 कैसे लिखा, तो इसे थोड़ा elaborate में करता हूं, m.v1 तो रहेगा ही, initial, final क्या हो जाएगा, m.by2 into v2 minus m.by2 into v2, अब देखिए, यह by2 by2 दोनों सम होके, यह भी m. हो जाएगा, तो हमें यह formula मिलेगा, ठीक है, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको समझ में आ गया है, कि jet जितना plate force में लगाएगा है, जिसे हम f jet बोल रहे हैं, वो हो जाएगा, m.v1 minus m.v2, यह बहुत ही basic formula है, इसे हम आगे वाले, आने वाले हर class में, इसे use करने वाले है, इसे को ऐसे भी लिखा जा सकता है, अगर हम m. को common लेने, m. minus m. bracket में v1 minus v2, ठीक, इस formula की बात किया जा रहा है, f jet is equal to m. bracket में v1 minus v2, आईए हम सुरू करते हैं, इस प्यारे से chapter जिसका नाम है impact of jet का case 1, यह एक important topic रहेगा, इसे इसी basic से इसके जो इस chapter के सारे आगे की cases रहेंगे, यह इसी पर depend करेंगे, तो यह जो आप diagram देख रहे हैं, इसमें मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था, यह जो diagram बना है, यह nozzle का है, तो यह nozzle को आगे से हम इसको ऐसे दिखाएंगे, तो इसे आप याद रखेगा, यदि मैं nozzle को ऐसे बना देता हूँ, तो आप confused नहीं करेंगे, इस सारी इतने बड़े से nozzle को मैं आगे हर diagram में, इस line diagram से दिखाने वाला हूँ, पानी को भी line diagram से दिखाए जाएगा, लेकिन आपको यह अभी basics है, आपको अच्छे समझ में आए, इसलिए यह elaborate diagram बनाया जा रहा है, तो जैसा कि अभी पहले वाले initiation में हम लोग पढ़ रहे थे, कि यहाँ nozzle है, इससे पानी आ रहा है, nozzle से जो पानी बाहर निकल रहा है, जहाँ area कम हो चुकी है, वहाँ की velocity है, V1, और पानी यहाँ टकराने के बाद, यहाँ जो velocity जा रही है, V2 है, यह आप यह भी आपको एक बर फिर से याद दिला देता हूं, कि 0.2, 0.2 दोनों की जमीन से height सेम है, इससे आप हमेशा याद रखेंगे, कि यह जो diagram बना है, वो top view में बना है, top view, यह है point of entry, और यह है दोनो point of exit, यहाँ से mass आया, और 50%, 50% mass, दोनों direction में divide हो गया, m dot, mass flow rate, mass per unit time, ठीक है, point 1 पे pressure P1 और height Z1 है, point 2 पे pressure P2 और datum से height Z2 है, but Z1 is equal to Z2 is equal to Z, कैसे मैंने आपको अभी समझाया, क्योंकि जमीन से दोनों point की height सेम है, P1 is equal to P2 is equal to P atmospheric, दोनों point पे ही, entry और exit पे ही, जो pressure रहेगा, वो atmospheric pressure होगा, क्यों होगा, क्योंकि nozzle यहाँ खतम हो गया है, पानी बाहर निकल गया है, और पानी atmosphere में है, तो उस पे pressure, atmospheric pressure ही होगा, और क्या होगा, चलिए, तो jet जो force लगा रहा है, प्लेट पे वो है F jet, प्लेट जो jet पे force लगा रहा है, वो है F plate, अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, F jet is equal to M dot bracket में V1 minus V2, ठीक है, अब हमारा case 1 है, jet strikes stationary flat plate in the normal direction, इससे पहले वाले डियाग्राप में मैंने आपको दिखाया था कि यह plate है, चलिए हम इसे अब stationary बना देते हैं, तो stationary बनाने के लिए यानि कि यह है, रुकी हुई, इसे कर दिजिए fixed, अब यह plate कहीं hill dole नहीं सकती, चलिए अब plate hill dole नहीं सकती, इसको हमने यहाँ पकड़ दिया है, तो अब यह शुरू करते हैं, फिर अब हमें क्या निकालना है, कि jet इस flat plate पे कितना force लगाएगा, इससे पहले हम इस coordinate fix कर दिया जाए, जैसा है कि आप सभी जानते होंगे, कि यह है x direction, यह है y direction, और direction of flow यह है, जो direction of flow, जो यह है direction of flow, यह है plate के normal direction में, और यह है plate के tangential direction में, यानि कि जो flow आ रहा है, वो plate के normally attack कर रहा है, और जो पानी जा रहा है, वो plate के tangential direction में जा रहा है, आप इस diagram में एक नया चीज़ देख रहा होंगे, यह, यह purposefully बनाया गया है, यह mistake नहीं है, इसे कहते हैं splitter, इसका काम होता है पानी को split करना, आप बोल रहा होंगे पानी यहां से आ रहा है, 50% यह जा रहा है, 50% यह जा रहा है, इसको smoothly split किया जाए, इस पानी को, इसलिए splitter किया जाता है, अगर यह नहीं रहता तो क्या होता, अगर यह नहीं रहता इस splitter जैसा एक construction इस plate पे नहीं दिया जाता तो यहाँ turbulence होता, turbulence से क्या होता? Idis form होती, idis से क्या होता? कि पानी के जो energy हो, idis के construction में loss होती और idis बनती और फिर बिगड़ती फिर बनती और बिगड़ती रहती और constantly हमारी energy यहाँ loss होती So, to increase the efficiency, कि ज़्यादा से ज़्यादा energy हमें पानी से splitter पे मिले इसलिए हम यहाँ splitter लगाते हैं जैसा कि मैंने आपको already बदा चुके हैं कि जो Z1 है, is equal to Z2, is equal to Z है और P1 is equal to P2, is equal to PATM है तो आप बोल रहे होंगे कि सर बार बार यह क्यों बोल रहे हैं इसका एक use है, क्योंकि अब जितने भी cases रहेंगे जैसे हमारा यह पहला case है, jet strikes stationary flat plate in the normal direction यह हमारा plate है, यह है इसका normal direction, यह है उसका tangential direction पानी normal direction में strike कर रहा है, tangential direction में 50-50 पर से जा रहा है ठीक है, चलिए आगे सुरू करते हैं तो अब हमें क्या करना है, कि हर case में force in normal direction और force in tangential direction calculate करना है यह हमारा x direction, यह हमारा y direction by luck, by luck कहा जा रहा है, या by coincidence, x direction ही इस plate में normal direction है y direction ही इस case में tangential direction है, लेकिन अगर इस plate को ऐसे inclined कर दिया जाएगा तो x और y normal और tangential direction नहीं होंगे, इसे आप याद रखेंगे आगे inclined plate का भी case आने वाला है ठीक है, तो इस case में f in x direction is equal to f normal direction होगा और f y is equal to f, norm f tangential होगा, ठीक है तो चलिए, अब हम निकालेंगे, इसको force निकालने से पहले ये nozzle के just bar, just bar, just bar, just bar, जैसे पानी निकला एक section हम बनाएं, इसका नाम है section 1 और ये जो पानी ये जा रहा है, दोनों symmetrical section 2 ठीक, तो ये दो section हो गया हमारे तो दोस्तों जैसा हमने बताया, कि हर case में हमें normal or tangential force निकालना है, जो jet plate पे इलाई करेगा तो उससों निकालने से पहले, हम section 1 और section 2 को आपको बताई दिये हैं कि section 1 इधर है, पानी just jet से बाहर निकलना है और यह है section 2, यहाँ पानी इस plate को छोड़के बाहर जाने ही वाला है ठीक है, तो आईए बढ़ते हैं और apply करते हैं section 1 और section 2 के बीच में energy equation, energy equation क्या होता है P1 by rho G plus V1 square by 2G plus Z1 is equal to P2 divided by rho G plus V2 square by 2G plus Z2 plus head loss क्योंकि यह plate smooth है, इसलिए head loss इस case में 0 हो जाएगा क्या हो जाएगा, head loss इस case में 0 हो जाएगा अब देखिए, P1 is equal to P2 is equal to P8M यहां बताया गया है, यह term cancel हो जाएगा V1, अच्छा, Z1 is equal to Z2 is equal to Z, दोनों डॉटम से same height पर है मैंने बताया चुका, Z1 is equal to Z2 यह term cancel हो जाएगा तो अब बच्छे क्या, V1 is equal to 2G is equal to V2 is equal to 2G कहने का मतलब है, यह से आप solve करेंगे तो V1 is equal to V2 आ जाएगा लेकिन, अब हमने प्रूफ कर दिया कि V1 is equal to V2 लेकिन आप जानते हैं कि velocity एक है vector direction, यह है velocity V2 यह भी velocity V2 है, in the sense of magnitude, but direction opposite है तो एक अगर V2 है तो दूसरी उसकी negative होनी चाहिए, तो अगर यह V2 है इसे हम लिखेंगे क्या minus V2, क्यों क्योंकि इसका direction opposite है तो V1 velocity से आया, V2 velocity से गया, और यह हो जाएगी V1 is equal to V2 हम प्रूफ कर चुके हैं, तो V2 is equal to V1 और minus V2 is equal to minus V1, as simple as that अब चलिए इसे आगे बढ़ते हैं, अब हमें निकालना है force in normal direction and force in tangential direction, mass flow rate, क्या होता है mass divided by time, mass को हम लोग यहां क्या लिख सकते हैं, mass को हम लिख सकते हैं density into volume, density को मैंने represent किया है, rho से, तो rho into volume divided by time अब volume को आप क्या लिख सकते हैं, जैसे अगर nozzle से per unit time में मान लिजे, यह nozzle से water है, वो cylindrical form में निकाल रहा है और इसका length L है और इसका area जो होगा nozzle का area जो की होगा by by 4, d2 का square d हो जाएगा, dia of nozzle तो area into length is equal to volume लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, अब आप क्या करिए कि length upon time करिए length upon time, हाँ velocity, इसे आप velocity कहेंगे, जरूर, अब देखिए तो mass flow rate को आप लिख सकते हैं, density into area into velocity अब यह हमारा जो यह है formula यह मैंने directly आगे के lecture में यूज करूंगा, इसे आप याद रखेंगे कि mass flow rate is equal to density into area into velocity ठिक, आप इस diagram में देख रहे होंगे, कि यहाँ V1 velocity आई है, जो कि इस plate के normal direction में है, लेकिन जब 0.2 पे यह velocity जारी है, तो यह completely tangential direction में है, यहाँ अगर आप ध्यान देंगे, तो आप यह पाएंगे कि point 2 पे अगर हम normal direction पे velocity देखते हैं, V2 in normal direction तो यह है 0 similarly, इधर point 2 पे भी normal direction पे जो velocity है, V2 in normal direction यह है 0 जो भी है velocity वो tangential direction में है, minus V2 is equal to minus V1, V2 is equal to V1 हमने proof किया हुआ है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि M dot is equal to rho A V1 होता है अब हम force निकालेंगे in the normal direction of plate, बहुत ही simple है, क्या करना है आपको section 1 से section 2 के बीच में rate of change of linear momentum निकालना है, rate of change of linear momentum को मैंने proof किया था कि वो होता है M dot V के बराबर, M dot को आप क्या लिखेंगे, rho A V1 इससे पहले, section 1 पे आते है, M dot mass का पानी आया, velocity V1 से आया हमने क्या लिखा यहाँ, M dot V1 minus initial minus final, आपको f of jet थोड़ी देर पहले आपको बताया था f of plate होता है final minus initial, f of jet होता है initial minus final, तो M dot V1 minus अब देखिए, M dot 2 mass इधर गया, M dot 2 इधर गया, लेकिन x direction या normal direction में तो velocity इसकी 0 है, इसलिए हमने यहाँ क्या लिखा, minus M dot by 2 into 0, minus M dot by 2 0 तो हम के मिल गया, fn is equal to M dot V1, fn is equal to M dot V1, M dot को हम पुट किये, rho A V1 और हमारा formula मिल गया, rho A V1 square, चलिए, अब इसी के बाद हम निकालने के कोशिस करते हैं, force in tangential direction तो देखिए, क्या पानी आ रहा है वो tangential direction में, बिल्कुल नहीं, वो तो normal direction में है, तो M dot mass तो आया, लेकिन उसकी tangential direction के velocity हो गई 0 ठीक, अब देखिए, minus bracket लगाते है, velocity जो जा रहा है, M dot by 2, एक तरफ जो जा रहा है, उस velocity का value है, V1, फिर जो दूसरी तरफ, M dot by 2 mass जा रहा है, वो जा रहा है, minus V1 velocity से, किस velocity से, minus V1 velocity से, जी हाँ, बिल्कुल, जो आप समझ रहे हैं, वही होने वाला है, minus, यहाँ आ जाएगा, और यह term, और यह term, हो जाएगे, cancel, तो tangential direction में force हो जाएगा, 0, तो, तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर एक jet, एक flat, stationary plate पे strike करता है, यह आपको याद रखना पड़ेगा, stationary word यहाँ यूज कर रहा हूँ, है, stationary plate रुका हुआ है, अगर इस ट्राइक करता है, तो normal direction में जो force लगेगा, वो रो एवी वन square, और tangential direction में जो force लगेगा, वो लगेगा, 0 force, तो आप एक note, आप note करेंगे, अपनी notebook में, इसको एक note बनाके point से लिख लिए, कि when jet strikes a flat stationary plate, the force in tangential direction is always 0, ठीक है, मेरे प्यारे दोस्तों, तो इसी के साथ यह topic आज हम हम खदम करते हैं, इसके बाद का हमनारा case रहेगा, case 2 कि पानी inclined plate पर strike कर रहा है, उसके बाद हम एक और case discuss करेंगे, जिसमें एक plate, एक plate hinge है, और वो लटक रही, उस पर पानी इस्ट्राइक कर रहा है, उसके बाद हम circular wind और फिर moving plate और moving circular wind पर strike करेंगे, और उसके बाद हम जो practical examples होता है, और जो gate में आए हुए, और ESC में आए हुए question है, उसे भी solve करेंगे, तो इस वीडियो में आपको एक simple सा बस formula याद कर करना है, M dot is equal to row A V1, normal direction में जो force रहा है, row A V1 square, but यह है stationary plate, अगर plate move करेंगी, तो मैं आपको hint देता हूँ, जब भी अगर plate move करेंगी, तो वहाँ हम लोग relative velocity पे focus करेंगे, किस पे focus करेंगे, relative velocity पे, क्योंकि jet भी moving है, plate भी moving है, actual interaction हुआ, वो किस velocity से होगा, relative velocity से, जो force jet उस प velocity से, actual velocity से डालने सकता है, भाई, plate भी move कर रही है, तो चलिए आपको बस hint दे दिया हूँ, अगले वीडियो में इसके बारे में elaborate किया जाएगा, तो चलिए, धन्यवाद, जय हिंद,